रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की ओर से दो हजार रुपए के नोटों को चलन से बाहर कर दिया गया है। इसके साथ ही इनको बैंकों में जमा करवाने का भी आदेश दे दिया गया है। इस फैसले को लेकर कई विपक्षी दल केंद्र सरकार पर निशाना साधे हैं। दो हजार रुपए के नोट बंद होने पर RBI गवर्नर शक्तिकांत दास की पहली प्रतिक्रिया सामने आई है। शक्तिकांत दास ने सोमवार को मीडिया से बात करते हुए कहा है कि मैं स्पष्ट करता हूं कि और फिर से जोर देता हूं कि यह रिजर्व बैंक की मुद्रा प्रबंधन संचालन का एक हिस्सा है। RBI गवर्नर शक्तिकांत दास ने मीडिया से कहा कि लंबे समय से रिजर्व बैंक एक स्वच्छ नोट नीति का पालन कर रहा है। समय समय पर RBI एक विशेष श्रृंखला के नोटों को वापस लेता है और नए नोट जारी करता है। उन्होंने आगे कहा कि हम दो हजार रुपए के नोटों को संचलन से वापस ले रहे हैं, लेकिन वे कानूनी निविदा के रूप में जारी है। RBI गवर्नर शक्तिकांत दास ने कहा है कि तीस सितंबर तक का समय दिया गया है ताकि इसे गंभीरता से लिया जा सके, अन्यथा यदि आप इसे खुला छोड़ देते हैं तो वह एक अंतर्हीन प्रक्रिया बन जाती है। उन्होंने कहा कि 2000 के नोट बदलने की सुविधा सामान्य रहेगी। 2000 का नोट बदलने के लिए चार महीने का समय दिया गया है। बैंकों में पूरी तैयारी की गई है। शक्तिकांत दास का कहना है कि 2000 का नोट लाने के कई कारण थे। ये कदम पॉलिसी के तहत कदम उठाया गया था। पुराने नोट बदलने के लिए लगाई गई पाबंदी को लोग गंभीरता से लेंगे तो अच्छा रहेगा। बैंकों को नोट बदलने का डेटा तैयार करना होगा। इसके साथ ही दो हजार रुपए का नोट का ब्यौरा रखना।